सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप real cricket 24 गेम खेलते हैं और उसके अंदर जब आप गेम को फिनिश कर लेते हैं और आप जो है एक्सपी अकाउंट काउंट नहीं कर पाते हैं, जो एक्सपी होती है वो काउंट नहीं कर पाते हैं, जो आपका ये ऑप्शन होता है जैसे कि आप नीचे देख सकते हैं, ये एरो का निशान देखने को मिल रहा है आपको नीचे की तरफ, ये वर्क नहीं कर पाता है, जिससे कि आप एक्सपी काउंट नहीं कर पाते हैं, आप नेक्स्ट पेज पर नहीं जा पाते और एक्सपी काउंट नहीं कर पाते हैं। अगर आपके सामने ये प्रॉब्लम आ रही है, ये आपका वर्क नहीं कर रहा है ये ऑप्शन नेक्स्ट वाला, और आप जो है एक्सपी अकाउंट एक्सपी काउंट नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको क्या करना है इस सिचुएशन में मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर दो दो से तीन ट्रिक मैं आपको बताऊँगा, उनका अप्लाई करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए जान लेते हैं हमें क्या करना है, क्या प्रोसीजर फॉलो करना है जिससे हमारी जो प्रॉब्लम वो सॉल्व हो जाए। तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहला काम आपको आना है आपके मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलता है ऐप्स। ऐप्स पर आपको क्लिक कर लेना है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको सेकंड नंबर में देखने को मिलता है मैनेज ऐप्स, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब मैनेज ऐप्स के बाद यहाँ पर सर्च ऐप्स देखने को मिल रहा है आपको। इस यहाँ पर सर्च बार में आपको एप्लीकेशन को सर्च करना है जो आपकी Real cricket 24 थी उसको सर्च करिए। तो कर लेते हैं, क्रिकेट Real cricket 24 आ चुकी है। यहाँ से इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप नीचे की तरफ देख सकते हैं क्लियर डेटा लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करिए। यहाँ से इसका क्लियर कैश करिए, याद रखिए क्लियर डेटा मत करिए, क्लियर कैश करिए। देन उसके बाद डायरेक्टली बैक आ जाइए। अब यहाँ पर आपने क्लियर कैश कर लिया है। देन उसके बाद आपको क्या करना है, सेकंड काम वो जान लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, जब भी आप अपनी गेम को ओपन करें, Real cricket 24 जो आपकी गेम है उसको आपने ओपन कर लिया है, और जब भी आप उसको खेलने के लिए ओपन करेंगे तो आपको एक बात का ध्यान रखना है, जो भी आपकी एप्लीकेशंस बैकग्राउंड में रन कर रही होंगी उन एप्लीकेशंस को आपको यहाँ से रिमूव कर देना है। देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको रिमूव कर देना है। देन आप जो है अपनी Real cricket 24 जो आपकी गेम है उसको प्ले कर सकते हैं। आपकी जो गेम है इजली प्ले होगी, इजली खेल पाएंगे और आपको एक्सपी भी मिल जाएगा और कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ईज़िली आप जो है एक्सपी काउंट कर पाएंगे। तो ये काम आप कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि कई बार जो होता क्या है, लोड गेम पर लोड ज़्यादा पड़ जाता है, आपके फ़ोन में इतनी जो है रैम नहीं होती है जिससे कि आप जो है यहाँ पर एक्सपी तक नहीं पहुँच पाते, काउंट नहीं कर पाते। तो इसलिए आप जो है बैकग्राउंड में सभी जो एप्लीकेशंस रन कर रही होती हैं उनको रिमूव कर दें, जिससे आपकी रैम भी खाली रहेगी और आपका जो मोबाइल है हैंग नहीं करेगा और ईज़िली जो है एक्सपी काउंट कर पाएंगे। ये काम आप कर सकते हैं। देन उसके बाद आपको क्या करना है, गेम को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको गेम के अंदर कुछ सेटिंग करनी होगी, वो क्या है जान लीजिए। जैसे आप गेम ओपन करेंगे यहाँ पर ऊपर की तरफ सेटिंग देखने को मिलेगा आपको, देख सकते हैं mission, short book, mods, profile, N E T S, tips और यहाँ पर सेटिंग। सेटिंग्स पर आपको क्लिक कर लेना है। सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्वालिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है थर्ड नंबर पे, इस पर आप क्लिक कर लीजिए। क्लिक करने के बाद आपकी ग्राफिक्स और फ्रेम रेट आपको सेट करना होगा। ग्राफिक्स में आपको क्या सेट करना है, अगर आपके पास हाई एंड Mobile है, मतलब बहुत अच्छा Mobile है, रैम उसकी ज़्यादा है, मेमोरी ज़्यादा है, तो आप यहाँ पर अल्ट्रा हाई बैलेंस कुछ भी आप रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपके पास लो क्वालिटी Mobile है तो आप जो है यहाँ पर स्मूथ, आपके ग्राफिक्स को स्मूथ सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है, अपने हिसाब से स्मूथ सेलेक्ट करिए। Then उसके बाद जो है आपका यहाँ पर फ्रेम रेट है, फ्रेम रेट आप जो है लो कर लीजिए। स्मूथ और बेसिकली आपका जो Mobile में अगर ये प्रॉपर रन नहीं कर रही है, आपको xp काउंट करने में प्रॉब्लम आ रही है, तो स्मूथ और लो पर रख लीजिए और तो आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। जैसे आप इस पर लो और स्मूथ पर रखने के बाद रीसेट टू डिफ़ॉल्ट पर आप क्लिक कर दीजिए। नीचे की तरफ ऑप्शन है ये, देख सकते हैं, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी सेटिंग यहाँ पर रीसेट हो जाएगी, देख सकते हैं कुछ इस तरह से, और आपकी जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो जाएगी। आज की वीडियो में बस आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.